गमला, plant pot यह oxygen देने से जादा decoration के काम आता है और आपके interior की सुंदर था बढ़ा देता है इसका reference मैंने Chris Burkard के Instagram account से लिया था आप भी ही ले सकते हैं नहीं तो फिर Google और Pinterest है ही तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले 7 दबा के आप top view में जाएए, vertices 20 कर दीजिए फिर proportional editing on करके leaf shape बनाईए, vertices सेलेक्ट करके loop tool सेलेक्ट करिए और फिर space सेलेक्ट करके इसको equal कर दीजिए edit mode में जाके right click दबाईए और grid fill यूज़ करके span और offset सेट करने की कोशिच कीजिए मेरे case में ये 4, 8 होता है कभी, 6, 7 होता है आप देखे आपके में क्या fit बैटेगा फिर बीच वाली edge को सेलेक्ट करके offset edge loop सेलेक्ट करिए और इससे बीच का तना बनाने की कोशिच चीजिए बीच के 3 vertices को सेलेक्ट करिए एक्स्टूड करिए एक्स्टूड करिए एक्स्टूड करिए एक्स्टूड करिए एक्स्टूड करिए एस दबाईए front view में जाके proportional editing यूज़ करके पत्ती को मोड दो middle vertices सेलेक्ट करके curvy shape दो इसको next आप solidify और sub surface division लगाके आप इसकी surface smooth कर ली इसके बाद edit mode में जाकर one दबाकर front view में आईए और फिर सारी vertices यह दबाकर select कर लीजिए इसके बाद g दबाकर इसे origin point पर match करने की कोशिश कीजिए ध्यान रखिए edit mode में करना है आपको object mode में नहीं यहाँ पर आपका project save कर लीजिए next round है stem का stem बनाने के लिए एक low poly cylinder ले आईए जिसकी vertices 8 से जाता ना हो control r दबाके इसके loop cut लगाईए और proportional editing से इसके shape नुकीली यह point लीजिए next आप इस पूरे पोदे को control करने के लिए controller बनाएंगे इसके लिए एक empty को ले आईए इसका name change करके controller रख दीजिए next आप अपनी पत्ती को select करिए और इस पर error modified लगाईए relative offset unselect करके object offset select करिए और empty को as object select करिए count बढ़ा जी दे जितनी पत्तियां आपको चाहिए next empty select करिए z plus z दबाकर उपर की जीजिए r plus z दबाकर पत्तियां rotate कर दो आपका पौधा तयार है बट रियल लाइफ में पौधे काता होना कभी इतना state नहीं होता इसको state करने के लिए zero curve लाइए size scale करिए r minus 90 करिए z z दबाके इसको center में लाइए option mode में stem select करके curve modified लगाईए और object को basier curve पर select करिए select करते हैं आपका इस टाइम नीचे गर जाएगा ये देखके आप बिल्कुल भी घब रही है ये नहीं और deformation axis चेंज करके z कर दीजिए same process आप leaves के लिए भी अपनाईए next round है pot का pot बनाने के लिए shift plus एह दबाकर cylinder ले आईए इसके उपर नीचे के दोनों faces select करके इनको बिना किसी दया के उड़ा दीजिए इसका surface solidify से solid कर दीजिए shape smooth करने के लिए सब surface लगा के इसको सुंदर कर दीजिए loop cut लगा के बागी की shape दे दीजिए आपका पौदा और गमला रेड़ी है इसकी फुल recording जो कि मैं दो तिन दिन में डालने वाला हूं देखने के लिए subscribe करिए